हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. दोस्तों आज हम पांच interesting facts के बारे में बात करने वाले हैं। ये फैक्ट कहीं ना कहीं शॉर्ट के थ्रू या कहीं ना कहीं मैंने आपको बताए भी हुए हैं, लेकिन मैंने सोचा कि चलो क्यों ना इसको एक जगह के ऊपर क्लब करके आपसे बात की जाए। पहला है why do NightClubs use blue light in rest room. Rest room के अंदर दोस्तों आपने देखा होगा कि Blue Light बड़ी यूज़ होती है। ऐसा क्यों करते हैं जो नाइट क्लब के अंदर ये यूज़ होती है? क्या आपने कभी नोटिस किया? <laughs> वैसे नोटिस बहुत से लोगों ने नहीं किया होगा क्योंकि बहुत ही कम लोग होते हैं जो वहाँ पे उस टाइम पे होश में होते हैं। तो यहाँ पे हम बात करते हैं कि रेड और Blue Light की। जैसे अपनी ब्लू कलर की हमें when appear होती है, ये बेसिकली उनका ब्लू कलर नहीं होता, ये आप ध्यान रखना। जैसे लाइट जो है अपनी वेन्स के ऊपर पड़ती है, है ना। अब यहाँ पे रेड लाइट जो है उसकी होती है लॉन्ग वेवलेंथ, तो वो इतनी डिफ्लेक्ट नहीं करती टकरा के, और वो जो है अपना ब्लड जो वेसल्स हैं उसको अब्जॉर्ब कर लेती हैं। ब्लू जो लाइट है उसकी जो है दोस्तों शॉर्ट वेवलेंथ होती है और ये डिफ्लेक्ट बहुत ज़्यादा करती है, स्कैटर कर जाती है, जिसकी वजह से दोस्तों हमें वेन्स क्लियरली नहीं दिखती, क्योंकि रेड लाइट अब्जॉर्ब कर लेती हैं। तो बहुत बार आपने देखा होगा कि जैसे किसी का ब्लड लेना है, सैंपल लेना है, वहाँ पे नहीं, अगर वो वेन नहीं मिल रही तो वो क्या करते हैं, रेड लाइट का यूज़ करते हैं। रेड लाइट जो है वहाँ पे अब्जॉर्ब हो जाती है, जिससे हमें वेन्स क्लियरली दिखाई देती है। तो यही कंसेप्ट लगाया गया रेस्ट रूम के अंदर। रेस्ट रूम के अंदर बहुत से ड्रग एडिक्ट्स जो हैं वो इंट्रावीनस इंजेक्शन वगैरह लगाने के लिए ड्रग का रेस्ट रूम के अंदर जाते हैं। वहाँ पे अगर Blue Light होगी तो वेन्स उनको क्लियरली अपीयर नहीं होती, जिसकी वजह से दोस्तों ये ड्रग को रोकने का एक मेथड इन्होंने लगाया है। ओके, अब दूसरा है why do we have two eyes instead of one. अगर हम एक आई की बात करें, जैसे आपने एक आंख बंद की और दूसरी से देख रहे हो, तो आप देखोगे आपका जो फील्ड व्यू है ना वो कम हो गया, वो अराउंड 150 डिग्री तक रह गया। अब दो आईज का बेनिफिट क्या है, 170 टू 180 डिग्री आपको दिखता है। दूसरा थ्री डी इमेज भी ब्रेन के अंदर इसी तरीके से क्रिएट होती है और एक्यूरेट जजमेंट भी इससे होती है, तो इसलिए ये दो होती है। हालांकि यहाँ पे बहुत से आप देखोगे कि जो प्रीवियसली अगर हम देखें एंसेस्टर्स, वहाँ से ये पूरा चलता है सिस्टम। टू आईज जो है आगे आगे कैसे डेवलपमेंट होती है, आई की डेवलपमेंट अगर आप पढ़ोगे डेवलपमेंटल बायोलॉजी के अंदर, बट उसके ऊपर हमने जाना नहीं है, तो बेसिक कंसेप्ट यही है। दो कान का क्या बेनिफिट है दोस्तों? देखो, अगर मान लीजिए आपको इधर से कोई आवाज़ दे रहा है तो पहले साउंड ट्रेवल करके इधर जाती है, उसके बाद इधर जाती है। तो दो कानों का एक तो ये बेनिफिट है कि आपको डायरेक्शन पता चल जाती है कहाँ से आ रही है। अगर मान लीजिए इधर से कोई बुला रहा है तो पहले इधर साउंड आती है और यही डिफरेंस जो है ब्रेन इंटरप्रेट करके डायरेक्शन बताता है कि इधर से आवाज़ आ रही है। अगर कोई सामने और बिल्कुल पीछे है तो दोनों अगर मान लीजिए सेम टाइम पे आ रही है तो वहां पे हमें कंफ्यूजन होती है वो बंदा कहाँ पे खड़ा है, सामने खड़ा है या पीछे खड़ा है। अब ये तो होगी डायरेक्शन की। आपने ये बताना है कि पानी के अंदर जो है वहाँ पे क्या हमें ईजिली हम साउंड को डिटेक्ट कर पाएंगे कौन से रीजन से आ रही है, नहीं। ये मैंने साउंड वाले जो कंसेप्ट है उसके अंदर बताया था।
डिस्क्रिमिनेशन ऑफ साउंड, डायरेक्शन का पता चलता है, टॉलरेंस अपनी बढ़ती है और साउंड की एम्पलीफिकेशन होती है, ये इसके रीज़न है। अब अगर आगे बढ़ें तो आयोडीन जो है कॉमन साल्ट के अंदर क्यों ऐड किया जाता है? आपने महात्मा गांधी दांडी यात्रा, वहाँ पे सॉल्ट सत्याग्रह को चूज़ किया गया, उसका रीज़न क्या था? क्योंकि सॉल्ट जो था वो आ, सारे लोग कंज्यूम करते थे, गांधी जी को लगा कि ये एक मास यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट रहेगी। सिमिलरली हमने आयोडीन देना है, आयोडीन हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी है, तो आयोडीन को किसके अंदर डाला जाए, तो और भी केमिकल्स या कैसे वो स्टेबल रहती है सॉल्ट के साथ, वो भी कैलकुलेशंस हुई होंगी डेफिनेटली। बट सॉल्ट जो है हम जो है रेगुलर कंज्यूम करते हैं, इसीलिए ये इसको आइडियल बनाया गया कि ये थोड़ी सी अमाउंट के अंदर हमें चाहिए, तो ये सॉल्ट के थ्रू जो है इसको ऐड ऑन कर दिया जाएगा। एक इसके अंदर डबल फोर्टिफाइड सॉल्ट का नाम सुना होगा, आयोडीन एंड आयरन यहाँ पे डाला जाता है। ये याद रखना फैक्ट, ये यूपीएससी के अंदर कहीं पूछ न लिया जाए। ओके, then lightning, car अगर बोला जाता है कि अगर बाहर बिजली चमक रही है, आप बाहर हो तो आप कार के अंदर सारे शीशे ऊपर करके बैठ जाओ, तो वो हमें बचा जाता है। बेसिकली अगर हम देखें कि कार की जो बॉडी है मेटल से बनी है, तो मेटल एक कंडक्टर है, बट जब जैसे यहाँ पे लाइटनिंग होती है तो ये इसको जो है ग्राउंड के अंदर ले जाती है, तो जिससे हम बच जाते हैं। तो ये भी एक कंसेप्ट है। हालांकि जो फील्ड है वो सारी इलेक्ट्रिक फील्ड है, वो किस तरह से जीरो होती है फिजिक्स के अंदर आपने पढ़ा होगा इलेवन ट्वेल्थ के अंदर, लेकिन अभी यहाँ पे उसकी ज़रूरत है नहीं। तो एक और interesting facts है दोस्तों, वो है अपना बैच फाइव। बैच फाइव दोस्तों, ये बैच फाइव जो हमारा चल रहा है, या फिर आप ज्वाइन कर सकते हैं इसको, मेंटोरशिप कोर्स भी है इसके अंदर, मतलब आपको जो है सही किस डायरेक्शन के अंदर जाना है, यहाँ पे मेंटोरशिप आपको एक्स्ट्रा मिल जाती है। प्रीलिम टेस्ट सीरीज ये रहती है दोस्तों, then mains answer writing, video solution, उसके बाद वैल्यूएशन, ये सब कुछ यहाँ पे रहता है। कोई भी दिक्कत है तो यहाँ पे आप पूछ सकते हो, ये इसके अंदर लिबर्टी है। अब मान लीजिए आपको मेंटोरशिप कोर्स नहीं लेना, तो आपको लगता है कि यार वो ठीक है, मैं किसी न किसी से पूछ लूँगी या पूछ लूँगा, तो वैल्यूएशन तक ठीक है, तो आप वैल्यूएशन कोर्स ले लें। यहाँ पे आपके जो आंसर लिखोगे वो इवैल्यूएट हो जाएंगे। उसके बाद अगर वो भी आपको लगता है कि नहीं इवैल्यूएट भी आ, कोई ज़रूरत नहीं है, तो यहाँ पे आपको सीधे वीडियो सोल्यूशन मिलेंगे, तो आप इस कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये तीनों कोर्स हैं, अगर आपने ज्वाइन करने हैं तो आप इस नंबर पे कॉल कीजिए, यहाँ पे विजिट कीजिए, आपको अच्छा लगेगा। सो this is all, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, thank you.